अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी में अभी एक नया नियम लगने वाला है, जिसके तहत हम आपको बता दें कि जो भी स्पॉन्सर होते हैं, मतलब जो भी आपका कपिल होता है, उसका यहाँ पर सिस्टम ख़त्म होने वाला है। तो यहाँ पर कैसे ख़त्म होगा और इसके बारे में क्या अभी तक मंत्रालय ने अपडेट दिया है, ख़त्म होगा या नहीं होगा, तो सारी अपडेट हम इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आप ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, इस नए कानून के बारे में आपको बताने से पहले कुछ और हम इम्पोर्टेंट और ज़रूरी जानकारी बता देते हैं, क्योंकि अगर आप सऊदी अरब में रहते हो तो इस अपडेट के बारे में और इस कानून के बारे में आपको जानकारी होना ज़रूरी है। दोस्तों, यह अपडेट और यह कानून उन लोगों के लिए है जो लोग सऊदी अरब में रहते हैं और अपना जो भी आवास है वो यहाँ पर नवीनीकरण करते हैं और उस टाइम उनका जो पैसा है वो ले लिया जाता है, लेकिन उनका निवास परमिट जो है वो यहाँ पर रिन्यूअल नहीं होता है। और यहाँ पर कुछ लोग अपना ड्राइविंग लाइसेंस भी इसी तरीके से कुछ यहाँ पर रिन्यूअल करते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब भी आप अपना जो भी सिविल आईडी है, मतलब जो भी इकामा है, जो भी आवास नवीनीकरण है वो करने के लिए जाते हो, तो यहाँ पर आपको सावधान होने की ज़रूरत है। दोस्तों, इसके लिए पासपोर्ट विभाग की तरफ से बताया गया है कि रेजिडेंसी को नवीनीकृत करने के लिए कार्यकर्ता के प्रायोजक को अपने सिस्टम में नवीनीकरण प्रक्रिया को पूरा करना होगा। बस शुल्क या भुगतान करने से रेजिडेंसी नवीनीकरण की प्रक्रिया पूरा नहीं होती है। ऐसे में बताया गया है प्रायोजक को कार्यकर्ता के निवास को नवीनीकृत करने के लिए विकल्प का उपयोग करके और अबसार या मुकीम प्रणाली का उपयोग करके यहाँ पर जो भी नवीनीकरण है कमांड जारी करना चाहिए। दोस्तों, एक तरह से कहा जा सकता है कि सऊदी में अगर आप रहते हो और अपना निवास नवीनीकरण करना चाहते हो तो आपने कपिल या कंपनी से बोलकर उसके बाद यहाँ पर आप जो है उनके सिस्टम के हिसाब से, यानी मुकीम या अबसार, उस वेबसाइट पर, उस एप्लीकेशन पर जाकर उनको यहाँ पर एडिट करके जो भी सिस्टम है उसके थ्रू यहाँ पर नवीनीकरण किया जाना चाहिए और उसके बाद जो है वहाँ पर जो भी भुगतान है वो करना चाहिए। यानी आप सिर्फ पैसा भुगतान करके अपना जो सिविल आईडी है वो यहाँ पर नवीनीकरण नहीं कर सकते हो। आपको यहाँ पर मैनुअल तरीके से अपना जो भी निवास परमिट है वो यहाँ पर नवीनीकरण करना होगा। दोस्तों, इसी जगह जो भी ड्राइविंग लाइसेंस होता है उसका कुछ अलग नियम है। मतलब अगर आप यहाँ पर अपना ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यूअल कर लेते हो तो यहाँ पर आपका पैसा जो है वो आपको भुगतान करना होगा। यानी ये मान के चलिए कि अगर आप सिविल आईडी रिन्यूअल करने के लिए जाते हो तो आप ऐसी गलतफहमी में ना रहें, आप जो है अपनी सिविल आईडी सही से देखकर और उसके बाद रिन्यूअल करें, क्योंकि ऐसे में आप भुगतान कर देते हो और उसके बाद कुछ टाइम बाद में आपको ग्रामा भी देना पड़ सकता है। तो आप ज़रूर सावधान रहें, अपने कपिल या कंपनी से इसके बारे में ज़रूर कंफर्म डिटेल ले लें और अपना जो भी मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर ऐड करवा लें ताकि आपको मैसेज भी टाइम से मिलता रहे। दोस्तों, इसी के साथ अभी एक और अपडेट है जो यहाँ पर वीज़ा को लेकर है, क्योंकि वीज़ा को लेकर काफ़ी लोग परेशान रहते हैं कि हमको यहाँ पर कहाँ से अपना वर्क परमिट वीज़ा जो है लेना चाहिए सऊदी अरबिया का। तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि पहले कुछ नियम अलग था, लेकिन अब सऊदी अरब में जो भी श्रमिक वीज़ा है उसमें भी कैटेगरी कर दी गई है। मतलब बिजली कर्मचारी, औद्योगिक श्रमिक, मतलब किस क्षेत्र में आप यहाँ पर काम करते हो, निर्माण श्रमिक, यानी अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से अभी रखा गया है। इसके अलावा चौकीदार, माली, ड्राइवर, घरेलू श्रमिक, ये सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है। तो आप यहाँ पर उसके हिसाब से जो भी नज़दीक में कंसल्टेंसी है उससे आप संपर्क करें और जो भी रजिस्ट्रेशन कंसल्टेंसी है उससे ही आप जो है संपर्क करें, क्योंकि अगर आप फ्रॉड के चक्कर में पड़ जाते हो तो आपका यहाँ पर जो वीज़ा है वो यहाँ पर आपको डुप्लीकेट मिल सकता है या और भी बाकी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है। ऐसे में आप यहाँ पर जो भी अच्छी एजेंसी है उससे संपर्क करके वीज़ा जो है सऊदी अरबिया के लेते हो तो आपको कोई भी दिक्कत आने वाले टाइम में नहीं होगी। दोस्तों अगली अपडेट स्पॉन्सर को लेकर है, क्योंकि सऊदी अरब में काफ़ी लोग यहां पर परेशान हैं अपने कपिल से और जो भी आपकी कंपनी है उससे। तो यहां पर स्पॉन्सरशिप सिस्टम को ख़त्म करने की खबरों के बारे में बताते हुए अभी सऊदी के मानव संसाधन मंत्रालय ने कहा है कई फार्मूलों पर विचार किया जा रहा है। मंत्रालय के प्रवक्ता नासिर अल हजानी ने अपने आधिकारिक ट्वीट अकाउंट के जरिए कहा है, श्रम बाजार को नियमित करने के लिए अभी मंत्रालय विभिन्न फार्मूलों पर भी यहां पर काम कर रहा है। प्रवक्ता ने कहा कि जैसे ही इसके बारे में कोई भी फार्मूला यहां पर अपडेट किया जाएगा, मतलब मंजूर किया जाएगा, उस टाइम यहां पर सोशल मीडिया के जरिए आप सभी लोगों को बताया जाएगा। हम आपको बता दें कि अभी सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वीडियो सऊदी अरब में वायरल हो रही है और काफ़ी न्यूज़ चैनल इस पर अभी अपडेट दे रहे हैं कि सऊदी अरब में जल्द यहां पर स्पॉन्सरशिप का सिस्टम ख़त्म होने जा रहा है। तो यहां पर अगर स्पॉन्सरशिप का सिस्टम ख़त्म होगा, सऊदी अरब में जितने भी एक्सपर्ट, अजनबी और भी काफ़ी देश के लोग सऊदी अरब में रहते हैं तो उनके लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छी और गुड न्यूज़ एक तरह से कहा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर वो अपनी मर्जी से अपना इकामा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और भी बहुत सारी सुविधा उनको आने वाले टाइम में दिया जा सकता है। दोस्तों अगर हम बात करें अभी ये सिस्टम हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो हम आपको बता दें कि नहीं भी हो सकता है और हो भी सकता है, क्योंकि अभी जो मानव संसाधन मंत्री हैं वो यहाँ पर बात करें इस पर और कह रहे हैं कि इसके बारे में अभी यहाँ पर चर्चा की जा रही है, जैसे ही मंजूर किया जाता है तो यहाँ पर आधिकारिक तौर पर अपडेट दिया जाएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।